नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 7 वसंत का पाठ नीलकंठ, इसका मैं MCQ पढ़ाने जा रही हूँ, क्योंकि इस बार बच्चों आप लोगों के एग्जाम में MCQ भी पूछे जाएंगे। और इस इससे पहले भी मैं वसंत आपके क्लास वसंत का बहुत सारे चैप्टर का मैं MCQ पढ़ा चुकी हूँ। Full explanation, question answer, summary और हिंदी व्याकरण सारे चैप्टर में आसान रूप में पढ़ाई हूँ। एक बार ज़रूर आप चैप्टर को देखिए और समझिए। और इन सब को देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों अभी हम लोग पढ़ेंगे नीलकंठ, इसका MCQ, जिसमें कि अर्थग्रहण संबंधी बहुविकल्पी प्रश्नोत्तर है। तो इसमें कुछ पैराग्राफ दिया गया है और पैराग्राफ जब आप पढ़ लेंगे तो आपको क्या होगा, MCQ समझने में आसान हो जाएगा। जैसे कि है, पहला पैराग्राफ में है कि दोनों नवागंतुकों ने पहले से रहने वालों में वैसा ही कौतूहल जगाया जैसा नववधू के आगमन पर परिवार में स्वाभाविक है। लक्का कबूतर नाचना छोड़कर दौड़ पड़े और उनके चारों ओर घूम घूम कर घुटुरघू घुटुरघू की रागनी अलापने लगे। बड़े खरगोश सभ्य सभासदों के समान क्रम से बैठकर गंभीर भाव से उनका निरीक्षण करने लगे। ऊन की गेंद जैसे छोटे खरगोश उनके चारों ओर उछल कूद मचाने लगे। तोते मानो भली भांति देखने के लिए एक आंख बंद करके उनका परीक्षण करने लगे। उस दिन मेरे चिड़ियाघर में मानो भूचाल आ गया। यह कब हुआ था? जब महादेवी वर्मा जी मोर और मोरनी को घर में लाए थे और सारे जो उनके यहाँ जानवर थे, पशु पक्षी थे, वे किस तरह से उनका स्वागत किए थे, इसके बारे में इस पैराग्राफ में दिया गया है। और इसके तहत देखिए कितने सारे MCQ बने हुए हैं। तो इसमें आप जब पैराग्राफ समझ लेंगे तो आपको सारा आसान हो जाएगा। तो ये तो पहला पैराग्राफ है। अब इसमें यह पूछा गया है कि महादेवी वर्मा ने नवागंतुकों की संज्ञा किन्हें दी है। ख, बड़े जाली घर से जीव जंतुओं के दोनों नवागंतुकों का स्वागत किस प्रकार किया गया। तो क का उत्तर है, महादेवी वर्मा ने नवा नवागंतुकों की संज्ञा मोर और मोरनी के छोटे बच्चों को दी है, जिन्हें वे अपने जीव जंतुओं के परिवार में शामिल करना चाहती थी। ख का है, बड़े जाली घर के जीव जंतुओं ने दोनों नवागंतुकों का स्वागत किस प्रकार किया। उत्तर है, जब मोर के बच्चों को बड़े जाली घर में भेजा गया तो वहां के जीव जंतुओं ने नई दुल्हन की भांति उनका स्वागत किया।
गौ में है, उस दिन मेरे चिड़ियाघर में मानो भूचाल आ गया, ऐसा लेखिका ने क्यों कहा? इसका उत्तर है ग, महादेवी को लगा मानो छोटे से चिड़ियाघर में भूचाल आ गया है। भूचाल मतलब भूकंप आ गया है। सब जीव जंतु अपनी दिनचर्या के नियम छोड़कर नवागंतुकों के साथ ही जुड़ गए। लक्का कबूतर उनके चारों ओर घुटुरघू करने लगा। बड़े खरगोश गंभीर भाव से उनका निरीक्षण करने लगे। छोटे खरगोश उनके चारों ओर उछल कूद करने लगे। तोते एक आंख बंद करके उनका परीक्षण करने लगा। अब दूसरे पैराग्राफ में यह है कि मोर के सिर की कलगी और सघन, ऊंची और चमकीली हो गई। चोंच अधिक बंकिम और पैनी हो गई। गोल आंखें, आंखों में इंद्रनी की नीलाभ द्युति झलकने लगी। लंबी नील हरित ग्रीवा की हर भंगिमा में धूप छाही तरंगे उठने गिरने लगी। दक्षिण वाम दोनों पंखों में सलेटी और सफेद आलेखन स्पष्ट होने लगे। पूंछ लंबी हुई और उसके पंखों पर चंद्रिकाओं के इंद्रधनुषी रंग उद्दीप्त हो उठे। रंग रहित पैरों को गर्वीली गति ने एक नई गरिमा से रंजित कर दिया। उसका गर्दन ऊंची कर देखना विशेष भंगिमा के साथ उसे नीची कर दाना चुगना, पानी पीना, टेढ़ी कर शब्द सुनना आदि क्रियाओं में जो सुकुमारता और सौंदर्य था उसका अनुभव देखकर ही किया जा सकता है। गति का चित्र नहीं आंका जा सकता है। तो दो पैराग्राफ है बच्चों, दोनों पैराग्राफ के तहत देखिए MCQ कितने बनेंगे। पहला है, मोर के सिर की कलगी कैसी थी? क सघन ऊंची और चमकीली, घ सघन ऊंची तथा पैनी, घ सघन रंगदार तथा चमकीली, घ इनमें से कोई नहीं। तो मोर के सिर की कलगी कैसी थी? इसका उत्तर है क सघन ऊंची तथा चमकीली थी। दूसरा प्रश्न है, मोर की चोंच कैसी थी? क काली और मोटी, ख बंकिम और पैनी, ग बारीक व छोटी, घ लंबी और पतली। तो मोर की चोंच कैसी थी? इसका उत्तर है ख बंकिम और पैनी थी। तीसरा प्रश्न, उसकी ग्रीवा की क्या विशेषता थी? क नील हरित ग्रीवा का चमकना, ख नील हरित ग्रीवा का झुकना, ग नील हरित ग्रीवा का इंद्रधनुषी दिखना। तो क्या कहा? घ है नील हरित ग्रीवा की हर भंगिमा में धूप छाही तरंगे उठना गिरना। तो उसकी ग्रीवा की विशेषता क्या थी? इसका उत्तर है घ नील हरित ग्रीवा की हर भंगिमा में धूप छाही तरंगे उठना गिरना। चौथा प्रश्न है, रंग रहित पैरों को गर्वीली गति ने एक नई गरिमा से रंजित कर दिया, इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए।
तो इसमें है क, नीलकंठ की गर्वीली चाल उसके रंग रहित पैरों को नया रूप प्रदान करती है। ख, नीलकंठ बहुत तेजी से चलता था। ग, नीलकंठ गर्व से चलता था। घ, इनमें से कोई नहीं। तो रंग रहित पैरों को गर्वीली गति ने एक नई गरिमा से रंजित कर दिया। इस पंक्ति में क्या है? नीलकंठ की गर्वीली चाल यानी क उत्तर सही है, उसके रंग रहित पैरों को नया रूप प्रदान करती है, तो क उत्तर सही होगा। पांचवा प्रश्न है, उसकी कौन कौन सी भंगिमा मोहक थी? तो इसका उत्तर है ग, गर्दन ऊंची करके देखना, नीची करके दाना चुगना, पानी पीना व टेढ़ी कर शब्द सुनना। तो ग उत्तर सही होगा। तीसरे पैराग्राफ में देखिए क्या है, नीलकंठ ने अपने आप को चिड़ियाघर के निवासी जीव जंतुओं का सेनापति और संरक्षक नियुक्त कर लिया। सवेरे ही वह सब खरगोश, कबूतर आदि की सेना एकत्र कर उस ओर ले जाता जहां दाना दिया जाता है और घूम घूम कर मानो सबकी रखवाली करता रहता। किसी ने कुछ गड़बड़ की और वह अपने तीखे चंचू प्रहार से उसे दंड देने दौड़ा। तो इसमें देखिए, इसमें भी दिया गया है कि क, नीलकंठ सभी जीवों का संरक्षक क्यों बन गया? इसका उत्तर है सभी जीव जंतुओं की हर बात व जरूरत का ध्यान रखने के कारण वह सभी जीवों का संरक्षक बन गया। ख का है नीलकंठ अपने चिड़ियाघर के जीव जंतुओं हेतु क्या क्या कार्य करता था? इसका उत्तर है नीलकंठ सुबह सवेरे खरगोश व कबूतरों आदि की सेना को एकत्र कर उस ओर ले जाता जहां दाना दिया जाता था। वह घूम घूम कर सबकी रखवाली करता। यदि कोई कुछ गलत करता तो उसे दंडित भी करता था। गौ का है किसी के कुछ भी गड़बड़ करने पर वह क्या करता था? उत्तर है किसी के कुछ भी गड़बड़ करने पर वह चोंच से प्रहार करके उसको दंडित करता था। अब चौथा पैराग्राफ में देखिए, खरगोश के छोटे बच्चों को वह चोंच से उसके कान पकड़कर ऊपर उठा लेता था और जब तक वे आर्त क्रंदन यानी रोने न लगता था, चिल्लाने न लगता, उन्हें अधर में लटकाए रखता। कभी कभी उसकी पैनी चोंच से खरगोश के बच्चे का कर्णवेध संस्कार हो जाता था, पर वे फिर कभी उसे क्रोधित होने का अवसर न देते थे। कर्णवेध मतलब कान पकड़कर जब उठाता था तो कान के पास छेद जैसा हो जाता था। दंड विधान के समान ही उन जीव जंतुओं के प्रति उसका प्रेम भी असाधारण था। प्रायः मिट्टी में पंख फैलाकर बैठ जाता और वे सब उसकी लंबी पूंछ और सघन पंखों में छुआ छुअल सा खेल खेलते रहते थे। तो अब देखिए इसमें MCQ कितने बनेंगे। नीलकंठ खरगोश के बच्चों के कान चोंच से पकड़कर दंडित क्यों करता था? इसका उत्तर है क, जब उसकी बात नहीं मानते थे। दूसरा प्रश्न है वह उसे कब तक दंडित करता रहता था?
उत्तर है ग, जब तक वे आर्त क्रंदन न करने लगते। तीसरा प्रश्न है, कर्णभेद संस्कार से क्या तात्पर्य है? इसका उत्तर है ग, कान में उसके काटने से छेद हो जाना। और चौथा प्रश्न है, वह जीवों के प्रति प्रेम भाव कैसे व्यक्त करता था? इसका उत्तर है ग, अपने पंख फैलाकर बैठ जाता, सभी लंबी पूंछ व सघन पंखों में छुआ छुअवल खेलते रहते। और पांचवा प्रश्न है, छुआ छुअल से क्या तात्पर्य है? इसका उत्तर है ख, एक प्रकार का खेल। अब पांचवा पैराग्राफ में है, नीलकंठ और राधा की सबसे प्रिय ऋतु तो वर्षा ही थी। मेघों के उमड़ आने से पहले ही वे हवा में उसकी सजल आहट पा लेते थे और तब उनकी मंद केका की गुंज अनुगुंज तीव्र से तीव्रतर होती हुई मानो बूंदों के उतरने के लिए सोपान पंक्ति बनने लगती थी। मेघ के गर्जन के ताल पर ही उसके तन्मय नृत्य का आरंभ होता और फिर मेघ जितना अधिक गरजता, बिजली जितनी अधिक चमकती, बूंदों की रिमझिमाहट जितनी तीव्र होती जाती, नीलकंठ के नृत्य का वेग उतना ही अधिक बढ़ता जाता और उसकी केका का स्वर उतना ही मंद्र से मंद्रतर होता जाता। अब इसमें देखिए MCQ कितने बनेंगे और इसमें कुछ प्रश्न भी हैं, उस प्रश्न को भी आप देख लीजिएगा। और इसमें छठा पैराग्राफ में ये दिया है कि मैं अपने शॉल में लपेटकर उसे संगम ले गई। ये तो यहाँ है, हाँ यहाँ दिया गया है। और छठा पैराग्राफ में ये दिया गया है कि मैं उसे अपने शॉल में लपेटकर उसे संगम ले गई। संगम मतलब गंगा, यमुना और सरस्वती का जहाँ पर मेल होता है उसको संगम कहा जाता है। जब गंगा के बीच धार में उसे प्रवाहित किया गया तब उसके पंखों की चंद्रिकाओं से बिंबित प्रतिबिंबित होकर गंगा का चौड़ा पाट एक विशाल मयूर के समान तरंगित हो उठा। अब यहाँ पर प्रश्न दिया गया है कि महादेवी वर्मा किस जीव की अंत्येष्टि करने जा रही थी? इसका उत्तर है ख, नीलकंठ की। दूसरा है, महादेवी वर्मा अंत्येष्टि हेतु कहाँ गई? इसका उत्तर है संगम गई। तीसरा प्रश्न है, महादेवी वर्मा ने मृत नीलकंठ को किसमें लपेटा? इसका उत्तर है ख, शॉल में। चौथा प्रश्न है, नीलकंठ को प्रवाहित कहाँ किया गया? इसका उत्तर है क, गंगा के बीच धार में। पांचवा प्रश्न है, जल की लहरों में नीलकंठ का रूप कैसे सजीव हो उठा? उत्तर है ग, गंगा यमुना के श्वेत श्याम जल के मिलन पर सूर्य की किरणों के प्रकाश के पड़ते ही इंद्रधनुषी चमक देने पर।
तो इसी के साथ बच्चों पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।